नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, दैनिक रोजगार समाचार में आज कई अहम खबरें हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसमें दो इम्पोर्टेंट खबरें यह हैं कि सरकारी विद्यालयों में बासठ हज़ार लिपिकों की भर्ती होने वाली है और बिहार में एक नया विज्ञापन जारी हुआ है जिसमें पैंतालीस सौ पदों पर भर्ती हो रही है। UP POLICE की फाइनल आंसर की जारी हो चुकी है और इस फाइनल आंसर की जारी होने के बाद सारे के सारे आंकड़े जो थे सभी कोचिंग संस्थानों के और छात्रों के जो एक्सपेक्टेशंस थे वो सब धरे के धरे रह गए हैं। अब सब कुछ नए सिरे से इसमें बनाया जाएगा। तो आइए चर्चा करते हैं सभी खबरों पर, एक के बाद एक सब पे चर्चा करेंगे, डिटेल्स एनालिसिस करेंगे और पूरी जानकारी आपको देंगे। CP Smart Classes पर नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें जिससे आपको इस तरह की अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। सीजीएल की परीक्षा होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट जिस परीक्षा को लेता है, इसमें ग्रेजुएट इसमें अप्लाई करते हैं और केंद्रीय सरकार में जो है सेंट्रल गवर्नमेंट में बहुत सारे अच्छे अच्छे पद होते हैं अधिकारियों के जो भरे जाते हैं। इस परीक्षा में जो टीयर वन इसकी परीक्षा थी उसमें आधे से अधिक अभ्यर्थियों ने परीक्षा को छोड़ दिया है। तो ये एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ है आपके लिए, क्योंकि ये पूरे देश के लोग इस परीक्षा में बैठते हैं। आप देख सकते हैं 2016 में आवेदन कितने आए, अड़तीस लाख आए आवेदन, परीक्षा में शामिल हुए चौदह दशमलव पच्चीस लाख और कितने प्रतिशत परीक्षा में शामिल हुए, केवल सैंतीस परसेंट लोग परीक्षा में शामिल हुए थे। इसी तरह से जब इन आंकड़ों पर हम नीचे जाते हैं तो 24 में 36 लाख अभ्यर्थियों ने यहाँ पे आवेदन किया था। परीक्षा में अट्ठारह लाख तेरह हज़ार अभ्यर्थी केवल परीक्षा में शामिल हुए हैं। उनचास दशमलव पैंतीस परसेंट अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए हैं। इसलिए आवेदन करने वाले छात्रों की संख्या को देख के घबराना नहीं चाहिए। अब कंपटीशन केवल अट्ठारह लाख तेरह हज़ार छात्रों के बीच में है और आगे ये कंपटीशन कम होता जाएगा। पीसीएस परीक्षा के बारे में अपडेट है कि इसी हफ्ते जो है स्थिति इसकी स्पष्ट हो जाएगी। दिसंबर के पहले सप्ताह में प्रस्तावित है ये परीक्षा। सात और आठ तारीख की बात हो रही है, इसकी सात और आठ को परीक्षा होगी। अब देखते हैं कि ये इसमें क्या निकल के आता है। अभ्यर्थी फिलहाल अभी भी असमंजस्य में है। 2024 की ये परीक्षा जो है एक बवाल बन चुकी है। जो नए रूल्स आए हैं परीक्षा कराने के लिए, जिसमें कि केवल सरकारी कॉलेजों को ही परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा, इस वजह से समस्या आ रही है। और दूसरी चीज़ यह है कि सभी जिलों में परीक्षा केंद्र बनाना है। तीसरी समस्या यह है कि एक ही दिन में पीसीएस की परीक्षा करानी है, दो अलग-अलग दिनों में दो शिफ्टों में नहीं कराना है। नॉर्मलाइजेशन का छात्रों ने ज़बरदस्त विरोध किया है। अब सात और आठ तारीख जो आयोग की तरफ से प्रस्तावित है वो छात्रों को स्वीकार नहीं है। अब किस डेट में परीक्षा होगी? दिसंबर के पहले सप्ताह में, डेट क्या होगी फाइनल, उसके बारे में अपडेट आयोग की तरफ से बाद में आएगी। तो दोस्तों जैसे ही अब कोई अपडेट आती है उसके बारे में आपको हम यूट्यूब चैनल के माध्यम से बताएंगे। पदों की संख्या काफ़ी बढ़ चुकी है इस परीक्षा में, तो ये एक गोल्डन चांस है 2024 पीसीएस की परीक्षा। इसको आप लोग थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम मिल गया तो इसको जाने मत दीजिएगा। एटलीस्ट यहाँ पे प्री एग्ज़ाम जो हो रहा है उसमें अपना जो टाइम आपके पास एक महीने का बचा है पूरा लगा दीजिए और इस प्री को क्लियर कर लीजिए, फिर मेंस की तैयारी कीजिएगा। बिहार में तेजस्वी यादव बोल रहे हैं कि शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया हमारी उपलब्धि, ये तेजस्वी यादव बोल रहे हैं। और तेजस्वी तेजस्वी यादव जो बिहार के डिप्टी सीएम बने थे जब नीतीश कुमार ने पाला बदला था, तो जो सरकार चुनी गई थी, सरकार इस इलेक्शन जो इलेक्शन हुआ था, पिछला इलेक्शन जो हुआ था, उसमें 10 लाख सरकारी नौकरी देने का वादा किया था तेजस्वी यादव ने कि हमारी सरकार बनेगी, हम 10 लाख सरकारी नौकरी देंगे। सरकार बन गई बीजेपी और नीतीश कुमार की, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बन गए, लेकिन कोई भी वैकेंसी कहीं पर भी नहीं आई। जब नीतीश कुमार पाला बदल के तेजस्वी के पास आए, तेजस्वी डिप्टी सीएम बने, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बने, उसके बाद बिहार के जो प्रतियोगी छात्र थे वो सब उत्साहित हो गए। उन्होंने कहा कि अब तेजस्वी यादव अपना वादा पूरा करें। हालांकि तेजस्वी यादव की सरकार नहीं थी, वो सरकार वो नीतीश की ही थी, तेजस्वी यादव उसमें डिप्टी सीएम थे। उन्होंने बोला कि अब आप दस हज़ार दस लाख सरकारी नौकरियों का वादा पूरा कीजिए। फिर भी वहाँ से नौकरियाँ निकलना शुरू हुई। बिहार में उस समय नौकरी निकलना शुरू हुई, बहाली शुरू हुई, उसके बाद आज तक लगातार बिहार में बहाली चल रही है, शिक्षकों की बड़ी भर्तियां की जा रही हैं। इसलिए तेजस्वी यादव जो यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये हमारी उपलब्धि है, तो इसमें कोई दो राय नहीं है, ऐसा मेरा मानना है। बाकी बिहार के छात्र, जो बिहार के छात्र हैं, वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि वाकई में बिहार में जो ये भर्तियां हो रही हैं वो तेजस्वी यादव की उपलब्धि हैं या नहीं। पैंतालीस हज़ार सी एच ओ बहाली के लिए आवेदन 21 तक लिए जाएंगे, 21 तारीख तक आवेदन लिए जाएंगे। राज्य स्वास्थ्य समिति ने अभ्यर्थियों से आवेदन मांगा है। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर पद का नाम है, पैंतालीस सौ पद है और इसके लिए राज्य स्वास्थ्य समिति ने विज्ञापन जारी कर दिया है। योग्य अभ्यर्थियों से एक नवंबर से आवेदन मांगा गया है। यह आवेदन 21 नवंबर तक भरा जाएगा। अनारक्षित वर्ग के लिए नौ सौ नवासी, ई डब्ल्यू एस के लिए दो सौ पैंतालीस, एस सी के लिए बारह सौ तैंतालीस, एस टी के लिए पचपन, ई बी सी के लिए ग्यारह सौ सत्तर और पिछड़ा वर्ग के लिए छः सौ चालीस, पिछड़े वर्ग की महिला वर्ग की महिला एक सौ अड़सठ। इसमें महिलाओं के आरक्षित कोटे की संख्या सात सौ इकतीस पद है। इसके लिए योग्यता बीएससी नर्सिंग रखी गई है। आवेदन संबंधी जानकारी इस वेबसाइट से देखी जा सकती है। इसके पहले दो बार वैकेंसी जारी हुई थी, लेकिन अलग अलग कारणों से रद्द कर दी गई थी। पहली बार मार्च में वैकेंसी जारी हुई थी, फिर इक्कीस जुलाई तक दूसरी बार आवेदन मांगा गया था, लेकिन इस बार ये वैकेंसी फिर जारी जारी की गई है। और ईडब्ल्यूएस अनारक्षित वर्ग के पुरुषों के लिए अधिकतम आयु सीमा बयालीस वर्ग है, महिलाओं के लिए पैंतालीस वर्ग है। एससी वर्ग के पुरुष और महिलाओं के लिए अधिकतम आयु सीमा सैंतालीस वर्ग है। पिछड़ा तथा अति पिछड़ा वर्ग के पुरुष और महिला आवेदकों के लिए पैंतालीस वर्ग है। शुल्क इसमें पाँच सौ रुपये मांगा गया है, महिलाओं के लिए ढाई सौ रुपये मांगा गया है। एससी और एसटी के पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए ढाई सौ मांगा गया है। तो ये एक अच्छी वैकेंसी है, जिसके पास बीएससी नर्सिंग हो, डिग्री हो, वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। बिहार से एक और बड़ी भर्ती आ रही है, ये बासठ सौ लिपिकों की भर्ती हो रही है। ये कहाँ पर किए जाएंगे? सभी मध्य उच्च विद्यालयों में लिपिकों की भर्ती होगी, पद सृजित कर दिए गए हैं। बासठ सौ लिपिकों की भर्ती एक बड़ी भर्ती है। इसकी योग्यता इंटरमीडिएट होती है, जिसको बिहार में प्लस प्लस टू बोलते हैं। प्लस टू अगर आपने किया हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक बड़ी वैकेंसी आ रही है बिहार में, तो छात्र बिल्कुल तैयार रहें। बासठ सौ पदों पर प्लस टू वाले छात्र अप्लाई करेंगे। Intermediate twelfth pass, plus two pass छात्र इसमें अप्लाई करेंगे। सीआरपीएफ सिपाही के आवेदन में संशोधन पाँच से शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे जो आवेदन कर रखे हैं सीपीएफ की उनतालीस हज़ार चार सौ इक्यावन पदों पर आवेदन किया है। रिक्त पदों के सापेक्ष देश भर में बावन लाख उनहत्तर हज़ार पाँच सौ युवक युवतियों ने आवेदन किया है। आवेदन की न्यूनतम योग्यता हाई स्कूल और आयु सीमा 18 से 23 साल निर्धारित की गई है। इसके आवेदन ऑनलाइन लिए गए थे और लाइव फोटो अपलोड किए गए थे। आवेदन करने के दौरान कई अभ्यर्थियों के फोटो ठीक से अपलोड नहीं हुए। इसके अलावा कई के हस्ताक्षर भी निर्धारित फॉर्मेट में नहीं थे। इसके अलावा जेंडर या वर्ग का कॉलम भरने में भी कई अभ्यर्थियों ने गलती की, जिसके कारण वह छंट जाते हैं। इसमें सुधार करने के लिए एसएससी की वेबसाइट पर पाँच से सात नवंबर तक खुलेगी। इसके बाद ऑनलाइन परीक्षा जनवरी और फरवरी में कराई जा सकती है। इसमें सफल अभ्यर्थियों को BSF, CRPF, SSB, ITBP, Assam rifle आदि में नौकरी मिलेगी। और काफ़ी ज़्यादा इसमें छात्रों ने आवेदन किया है। पाँच अगस्त से अट्ठाईस सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन लिए गए थे। आठवीं में पढ़ाई करने वाले आर्थिक रूप से कमज़ोर परिवार के प्रदेश भर से एक लाख सत्तावन हज़ार तेरह मेधावियों ने आवेदन किया है। अगले रविवार को इसकी परीक्षा होगी। ये कौन सी परीक्षा है? छात्रवृत्ति की परीक्षा है ये। छात्रवृत्ति वाली परीक्षा जो है अट्ठाईस सितंबर, मतलब प्रदेश भर में आठवीं में जो पढ़ते हैं छात्र, वो एक लाख सत्तावन हज़ार तेरह अभ्यर्थियों ने इसमें आवेदन किया था। तो छात्रवृत्ति में आठवीं क्लास में पास पढ़ने वाले जो छात्र हैं उनकी परीक्षा जो है अगले रविवार को कराई जाएगी। और ये जो सीआरपीएफ में जो आवेदन किया है बावन लाख उनहत्तर हज़ार पाँच सौ, इनकी परीक्षा जनवरी फरवरी में संभावित है। तो ऐसे में समय बहुत कम है और सीएपीएफ में जो है अगर आप सफलता चाहते हैं तो इसके सिलेबस को बिल्कुल तैयार कर लीजिए, क्योंकि कंपटीशन आप देख ही रहे हैं कितना ज़्यादा कंपटीशन यहाँ पे है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने इको गार्डन में दिवाली मनाई। इको गार्डन उनका एक तरह से घर हो चुका है, क्योंकि धरना प्रदर्शन लगातार जूझ रहे हैं छात्र इको गार्डन में। किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, किसी को कोई परवाह नहीं। कोर्ट का केस भी जीत चुके हैं। इससे ज़्यादा बुरा हाल शिक्षकों का उत्तर प्रदेश में कभी नहीं हुआ जितना उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के छात्रों के साथ अन्याय हुआ है। सीधी सीधी शिक्षक भर्ती घोटाला है, लेकिन इस पर जो रवैया है, जो लोग जिम्मेदार हैं, उनका रवैया बिल्कुल दमन का रवैया है। छात्रों का दमन किया जा रहा है। सब कुछ छात्र करके थक चुके हैं, कोर्ट से जीतने का ऑर्डर भी ला चुके हैं, लेकिन उनके लिए कुछ भी नहीं हो रहा है। तो दीपावली छात्र इको गार्डन में ही मनाएंगे, क्या करेंगे? उन्होंने बिल्कुल ठान लिया है कि न्याय मिलने तक संघर्ष इनका जारी रहेगा। अगली खबर पीएचडी में दाखिले की है। तो डीयू में जो है अगले सप्ताह से दाखिले शुरू हो जाएंगे। पहले अक्टूबर के अंत में शुरू होने थे दाखिले, लेकिन अब थोड़ा सा लेट हो गया है और ये नवंबर के फर्स्ट वीक में डीयू में दाखिले शुरू होने जा रहे हैं पीएचडी के। तो अगर आप लोग भी नेट क्वालिफाइड हैं और पीएचडी में दाखिला चाहते हैं तो डीयू की वेबसाइट देखते रहें, यहाँ पे इसी सप्ताह से दाखिले शुरू हो रहे हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।